भाई साहब आप जब मेरे यहाँ आए थे तो आपकी प्लेटलेट कितनी थी?
पैंतीस हज़ार।
पैंतीस हज़ार। और SGOT कितना था?
वो लगभग ढाई सौ।
ढाई सौ के आसपास थी।
हाँ ढाई सौ।
उस समय आपको क्या क्या दिक्कत हो रही थी?
उस समय दिक्कत क्या तेज़ बुखार था और शरीर में जो है हौफन यानी कि आने लगती थी और कमज़ोरी बहुत मालूम होती थी।
हम्म। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
पेट भी गड़बड़ था जो है लेट्रिन पतली आती थी और जो है आवाज़ करके आती थी।
हाँ हाँ हाँ। हाँ। अच्छा अच्छा। ये कब की बात है?
ये जो है करीब तीन चार दिन पहले की बात।
तीन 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 दिन का दिन हुआ? तीन चार दिन पहले की। यानी लगभग उन्नीस बीस तारीख को उन्नीस बीस तारीख को आप आए थे अक्टूबर में और आज है चौबीस तारीख ठीक है?
हाँ उन्नीस चौबीस तारीख है।
और अब आपकी प्लेटलेट कितनी है?
एक लाख चौंसठ हज़ार।
एक लाख चौंसठ हज़ार। और SGOT कितना है?
SGOT है
चौसठ।
अड़सठ है शायद।
अड़सठ। हाँ सिक्सटी एट।
हाँ सिक्सटी एट।
यानी ढाई सौ से अड़सठ हो गया और पैंतीस हज़ार से प्लेटलेट एक लाख चौंसठ हज़ार हो गए चार दिन में।
हाँ चौंसठ हज़ार चार दिन में।
अब आपको शारीरिक रूप से कैसा लग रहा है?
शारीरिक रूप से बिल्कुल सब सही है सब नॉर्मल है।
हम्म।
मतलब जैसे ज़्यादा अगर जो मतलब तेज़ चल रहे या मतलब मेहनत करें तो थोड़ी हफ़नी जैसी आती है बाकी और सब ठीक।
ठीक है भूख हाँ हाँ।
खाना भी लगता अच्छा लगता है। खाते भी हैं अच्छा और खाना अच्छा भी लगता है।
हाँ हाँ। साथियों देखिए ये वर्मा जी हैं लखनऊ से और ऐसे जब चेहरे पे मुस्कान आती है तो सचमुच में ऐसा लगता है कि हृदय गदगद हो जाता है। और अक्सर होम्योपैथी के बारे में लोगों में दुष्प्रचार है कि होम्योपैथी धीरे धीरे काम करती है। भाई साहब आपको याद है कि आप आए थे तो कहीं से एलोपैथी दवा करके आए थे? दवा आप आप करके दो चार दिन आप परेशान हो गए थे कि जल्दी से बढ़ नहीं रहा प्लेटलेट और शायद आप इसीलिए एलोपैथी में गए थे कि हमारा जल्दी सही हो जाए।
हाँ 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 कर हाँ। हाँ हाँ तब आए। हाँ जल्दी।
और होम्योपैथी को इसलिए इग्नोर कर रहे थे कि होम्योपैथी में थोड़ा धीरे धीरे काम करेगी।
हाँ
लेकिन जब आपको किसी ने बताया जिसको कि आराम हुआ था तब आप मेरे यहाँ आए थे है ना?
हाँ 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 हाँ
शायद यही बात उस दिन बात हुई थी। तो साथियों देखिए लोगों के जो दिलो दिमाग में भ्रांतियां हैं ना ये ऐसे रिपोर्ट जो है ना उनके लिए संजीवनी का काम करेगा। जरा देखिए ना कि किसी की प्लेटलेट पैंतीस हजार हो और वो घबरा जाता है यार मैं क्या करूं, हॉस्पिटल में एडमिट होने की स्थिति आती है। हम लोग कहते हैं कि एक बार आप विश्वास करके किसी अच्छे होम्योपैथी चिकित्सक को दिखाइए, और मैं ज़िम्मेदारी से कह रहा हूँ, अगर सही दवा पड़ेगी और आपने सही से खाया तो ऐसे ही मैं तो कहता हूँ कि आप मेरी दवा खाइए, आज आप दवा खाइए, कल जांच कराइए।
हुँ।
अगर आपको रिजल्ट अच्छा ना है तो मैं मैं दवाई नहीं दूंगा, मैं खुद कह दूंगा कहीं दिखा लीजिए, लेकिन शायद ऐसा होता कम है। वर्मा जी, जो कुछ मैंने आपसे कहा था उतना हुआ।
जी।
अब हमें लग रहा है कि आपके मन से जो दहशत थी कि हमें डेंगू हुआ है, मेरा प्लेटलेट कैसे बढ़ेगा, अब तो हेडेक खत्म हो गया, भूख भी लगने लगी, अब मुस्कुराहट आ रही है, घर वाले भी टेंशन से दूर हैं।
कुछ नहीं, कोई टे हाँ, कोई टेंशन नहीं। हाँ, बस। हाँ, हाँ, घर वाले भी ठीक।
चलिए, आप हमारे इष्ट देव बजरंगबली को धन्यवाद दीजिए, ये सब उन्हीं के कृपा से है।
हुँ। हुँ। हुँ।
देखिए, हम काम करते हैं लेकिन ये पीछे से सपोर्ट करते रहते हैं कि नहीं आप काम करो, सही होगा मरीज।
सपोर्ट करते हैं, हाँ। हुँ। हुँ।
हमें देखिए कॉन्फिडेंस के साथ आपसे कहा था, वर्मा जी आप मत टेंशन लीजिए, आप परसों आइएगा, आपकी रिपोर्ट तो आपने एक दिन लेट आया है तो लेट आया तो और बढ़िया रिजल्ट आ गया है ना।
हुँ। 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 हुँ, हुँ।
मैंने मैंने डेढ़ लाख कहा था, एक लाख चौसठ हजार हो गया, तो एक दिन आपके रुके तो पंद्रह सौ और बढ़ गई, है ना।
हाँ। हाँ।
तो ये चीज है, तो आप बिल्कुल अब टेंशन फ्री रहिए, अब आपको दहशत लेने की कोई जरूरत नहीं, आप बिल्कुल फिट हैं। थोड़ी सी दवा और दे दे रहा हूँ और थोड़ा अभी भी आप खान पान में बिल्कुल सुपाच्य चीजें लीजिएगा, दलिया, दाल चावल, हल्का खाना भी दो चार पाँच दिन और खाइए।
हुँ। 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 हाँ, बस यही ले हाँ। हाँ।
देखिए, एक बार जब डेंगू होता है तो S G O T, S G O T ढाई होने, ढाई सौ होने का मतलब कि आपके लीवर पर जबरदस्त वाला अटैक था।
हुँ। हाँ।
तो अभी लीवर को बिल्कुल हल्की चीजें देना, अभी दस दिन कम से कम।
हुँ। हुँ।
दवा मेरी भले बंद हो जाएगी लेकिन परहेज आपका चलेगा, तो अभी कर दीजिएगा और बस ईश्वर की कृपा हो गई, अब आपको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है।
हुँ, हुँ। ठीक, चलेगा। ठीक।
बहुत बहुत धन्यवाद। पंखा चला दो बेटा, हो गया बस।
बड़ी उमस लगे।